हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब आई होप आप सब ठीक होंगे फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे प्रोटीन रिच वेज सोया बिर्यानी वो भी कूकर में सिर्फ दस मिर्ट में तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हमने दे लिया एक बोल बोल में डालेंगे करम पानी और जो सोया चंग से इसको हम इसमें सोक करने के लिए छोड़ जाएंगे ताकि यह सॉफ्ट हो जाएं बिल्कुल इस तरह और आप चाहें तो इसको वाश भी कर सकते हैं और इसको साइड में रख देते हैं इसके बाद हमने दो कप यहां चावल लिया है चावल को भी हम सोब कर देंगे पानी में यह देखिए बिल्कुल इस तरह चावल लेके और इसको सोब करके और इसको भी हम साइड में रख देंगे इसके बाद हमने एक बॉल में एक कप दही लिया है दही में हम कुछ इंग्रेडियेंट्स डालेंगे उसके बाद जो है सोयावीन को मैरिनेट करेंगे स्क्वीज करके तो सबसे पहले हमने लेना है लाल मिर्च पाउडर इसके बाद हल्दी पाउडर धनिया पाउडर गरम मसाला नमक अपने टेस्ट के कॉर्डिंग लेंगे हरी मिर्च इसको मैंने स्लाइसेज में काट लिया है अगर आप चाहें तो हरी मिर्च की कौन्टिटी बढ़ा भी सकते हैं यह आपके ऊपर है और एक चमच जिंजर गार्लिक पेस्ट अब इससब को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे बिल्कुल इस तरह से अब मसाला को अपने कॉर्डिंग डाल सकते हैं अगर आपको बहुत ज्यादा स्पाइसी चीए तो मसाली की क्वान्टिटी पाफ इंक्रीज भी कर सकते हैं यह देखिए अच्छी तरह से इस तरह से बिल्कुल मिक्स करके और अब हम इसमें सो अब इसमें थोड़ी सी गाजर टाली है और अगर आप चाहते हैं तो और भी वेजटेवल एंड कर सकते हैं विच्वाइस की कोडिंग अब इनको हम मैरिनेट होने के लिए रख देंगे साइब नेक्स्ट यहां पर फ्रेंड्स हम यूज कर रहे हैं प्रेशर कुकर जिसमें की बियानी जल्दी बन जाती हैं और इस इसके बाद हम इसमें गी डालेंगे जो की बहुत इंपोर्टेंट इंग्रीटेंट्स है जिससे की अमेजिंग बियानी में अगर आप चाहे तो बटर भी उसकर सकते हैं अगर आप पास गी अवेलबल नहीं हो तो और इसके बाद हम इसमें एड करेंगे कुछ खड़े मसाल जो की यह भी बहुत इंपोर्टेंट है बियानी के लिए इनके बिना इसमें कोई टेस्ट नहीं आएगा कोई फ्रेवर नहीं आएगा तो सबसे पहले हम में डालना है जीरा तेज पत्ता डाल जीली हरी इलाइची लॉंग काली मिर्च और थोड़ी दर के लिए इनको हम जाई कर लेंगे ताकि अच्छी तरह से मिक्स हो जाएं तेल के अंदर और अब हम इन में कटे रिए प्यास डालेंगे जो कि हमने अल्रेडी काट के रखा हुआ है और गोल्डेन ब्राउन होने प्राई करेंगे तो देखे फेंड्स थोड़े से गोल्डेन प्राउन हो चुके हैं और अब हम इसमें एड़ करेंगे जिंजर का लिक पेस्ट और याद रहें कि हमने मेरिनेशन में भी यूज करा हुआ था तो उसके एक और्डिंग ही हमने यूज करना है यहां पर करेंगे तो प्याज हमारे गोल्डेन ब्राउन हो चुके हैं तो इसमें अब हम डालेंगे स्लाइस के हुए टमाटर गाइस टमाटर और प्याज के जो पंटुकी है दोनों की मीडियम साइज दो दो लिया था हमने और यह टमाटर को अच्छे से अब मिक्स कर ल का लेयर ठीक बेस त्यार हो जाएगा बिर्यानी का और ज्यादा नहीं पकाने हमें प्रमाटर को क्योंकि यह अल्रेडी सॉफ्ट होते हैं तो यह कूकर में तो पैसे भी पक जाना है और अब हम इसमें डालेंगे मैरमेड किया हुआ सोया भी और इनको भी हम अच्छी तरह स में मिक्स कर देंगे और तो गाइज अच्छे से मिक्स हो चुका हिए और दिरे दिरे इनको हम अब एक ठीक लेयर बनाएंगे बिल्कुल इस तरह से और यहां पर फेंड्स थोड़े से मट्री यूज़ कर रही हूं तो कि यह हल्दी भी होता है और बिर्यानी में थोड़ा लूप भी अच्छा देता है आप चाहें तो इससे स्किप कर सकते हैं यह विल्कुल ऑप्शनल है यह इसकी इंग लेयर बना देंगे ऐसे और अब हम इसमें चावल दालेंगे जो कि आपने वीडियो में पहले देखा ही है मैंने सोग किया हुआ था लबग 15-20 के लिए क्योंकि हम बना रहे तो जाले देर के लिए सोग भी नहीं कर सकते हैं यह बिल्कुल इस तरह से पानी भी रखा हुआ है तो उसको भी मैं डालूंगी जिस्से की कलर बहुत ही बहतरी नाएगा और उपर से इसमें हम गिली ही डालेंगे ताकि जो हमारे चावल हैं बिल्कुल अशी तरह से मिक्स होके और हापस में चिपके रहे हुआ यहां पर मैंने दो कब चावल लिया हुआ था पर इसमों मैं तीन कप पानी डाल भी हूँ कर देते हैं और फ्लेम जो है मीडियम ही रहेगा हमारा उस फ्लेम पे एक सीटी लगने देंगे उसके बाद वेट करेंगे पैसा निकलनेगा फिर हम खोल के देखते हैं प्रेक्स कैसा बनता है हमारा प्रोटीन भी चुग रहाने तो बिर्यानी पक चुकी है हमारी और अभी चक करेंगे कैसी बनीगे खुश्बू तो बहुत ही अच्छी आ रही है फ्रेंस आप भी ट्राइक करना जरूर इसे और कमेंट बाक्स में कमेंट करके बताना कि आपको यह जैसे कैसी लगी और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा यह देखिए बहुत ही बैटरिंग बढ़ी है आप भी ट्राइक करेंगा फ्रेंड्स तो मिलते आप से नेक्स वीडियो में थैंक्यू बबाए झाल बबाए